Hello everyone, welcome to study journey with you. Friends, जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि हम जो प्रीवियस ईयर हैं HTET के वो डिस्कस करेंगे। ये मेरे पास एक प्रैक्टिस सेट है आर गुप्ता का, जिसके अंदर प्रीवियस ईयर पेपर है, तो इनको अब हम लोग डिस्क्राइब करने वाले हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले ही उसको लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, तो मैंने आप लोगों को हिंदी का प्रीवियस ईयर के लिए बोला था, तो आज हम हिंदी का प्रीवियस ईयर स्टार्ट कर रहे हैं। एक दिन हिंदी का, एक दिन इंग्लिश का, इस तरह से अल्टरनेट डेज पे हम सभी प्रीवियस ईयर को कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। पहला जो हमारा क्वेश्चन है, जो 31st question है, आप लोगों को पता है कि HTET के एग्ज़ाम में हमारे 15 क्वेश्चन आने वाले हैं हिंदी से, तो आपको उस 15 नंबर की हिंदी की बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि मैंने एक मैराथन डाली हुई है लगभग 50 मिनट्स की, उसके अंदर हमारे 10 टॉपिक्स कवर हैं, तो आपको वो देख लेनी है। प्लस मैं आपके लिए एक क्लास और डाल दूंगी और प्लस मैं आपको प्रीवियस ईयर कर लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस वाक्य में संबंध सूचक अव्यय का प्रयोग हुआ है। जो अव्यय है, अव्यय जो टॉपिक है वो मैंने अपनी पहली वाली क्लास में अच्छे से डिस्कस किया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप उससे कवर कर सकते हैं। तो देखिए, संबंध सूचक अव्यय पूछते हैं। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि अव्यय क्या होता है। फ्रेंड्स, अव्यय वो होते हैं जिनके ऊपर संज्ञा, सर्वनाम यानी लिंग, वचन, किसी भी चीज़ का जिनके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो एज it is रहते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट हमारा राधा ऊपर नाचती है, इसमें पूछा है संबंध सूचक, यानी जो संबंध शो करेगा। राधा ऊपर नाचती है, तो ऊपर नाचती है यानी कहाँ नाचती है, ऊपर, तो यहाँ पर हमारा क्या हो गया, स्थानवाचक। अनीता राधा से मधुर गाती है, तो इसको हम छोड़ देते हैं। नेक्स्ट देखिए, राम बहुत तेज चल रहा था, तो चलने की क्या बताई गई है, विशेषता, तो इसके अंदर क्या हो गया, कैसे चल रहा था, तेज, यानी रीतिवाचक क्रिया विशेषण हो गया। मोहन आजकल ज़्यादा बोलता है, तो ये भी हमारा हो गया। ठीक है, यानी ये भी हमारा क्या नहीं है, संबंध, इसके अंदर भी कोई भी संबंध नहीं बता रखा है। तो अब आप लोग देखिए, जो हमारा सेकंड वाला ऑप्शन था, बी ऑप्शन, अनीता राधा से मधुर गाती है, तो राधा और अनीता में क्या था, एक संबंध बताया हुआ था, तो इसलिए हमारा जो आंसर है वो बी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर अनीता और राधा में संबंध बताया गया है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन देख के क्वेश्चन को सोल्व करना होता है। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, अक प्रत्यय युक्त पद नहीं है। प्रत्यय जो टॉपिक है वो मैंने अभी नहीं करवाया है, लेकिन जल्दी ही आपको करवा दूंगी। प्रत्यय भी उपसर्ग वाला तो हम लोग कर चुके हैं। तो प्रत्यय देखिए फ्रेंड्स, प्रत्यय में क्या कह रहा है, अक प्रत्यय पूछा है। तो अब आप लोग देखिए, विधायक विधि प्लस अक, प्रेरक प्रेरणा प्लस अक, निंदक निंदा प्लस अक, और लड़ाक। लड़ाक क्या होता है, लड़ाक तो कोई शब्द ही नहीं होता। प्रत्यय होता क्या है, प्रत्यय हमें पता होना चाहिए प्रत्यय होता क्या है। तो प्रत्यय क्या होता है कि किसी भी शब्द के पीछे जुड़कर उसका जो अर्थ होता है वो परिवर्तन कर देता है। ठीक है, वो हमारा प्रत्यय होता है। तो इन सब में तो अक प्रत्यय जुड़ा हुआ है, जबकि लड़ाक में क्या होता है, लड़ाकू होता है, लड़ाक कोई वर्ड नहीं होता, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा। इसमें नहीं पूछा है, आपको एग्जाम में ऐसे भी देखना है किसमें नहीं पूछा हुआ है और किसमें यस पूछा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस विकल्प में नित्य पुल्लिंग संज्ञा है? नित्य पुल्लिंग संज्ञा, नित्य पुल्लिंग संज्ञा देखो, अब देखो पहले ऑप्शन देखो, गिलहरी स्त्रीलिंग, कोयल स्त्रीलिंग। जो एक लिंग का टॉपिक होता है जिसके अंदर पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, वो भी मैं अपनी पिछली मैंने एक जो मैराथन बनाई है उसके अंदर लिंग भी मैंने अच्छे से करवाया है। आपको 5-7 मिनट में लिंग वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। और जो HTET का एग्जाम है उसमें मोस्टली वन क्वेश्चन डाल ही देता है किसका, लिंग वाला। तो गिलहरी और कोयल तो स्त्रीलिंग हो गई, कट हो गई। अब देखिए बटेर और खरगोश बच गया। अब जो बटेर जो शब्द होता है ना वो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों के लिए यूज होता है, तो ये भी हमारा कट हो गया। अब देखिए खरगोश, खरगोश हमेशा पुल्लिंग संज्ञा है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, समास विग्रह की दृष्टि से अनुचित विकल्प चुनिए। फर्स्ट क्या है, मातृभक्ति, माता के लिए भक्ति, सही है भाई। वाग वीर, वाणी में वीर, सही है। इंद्रिय जय, इंद्रियों के लिए जय, इंद्रियों के लिए नहीं जय होती, इंद्रियों पर जय होती है। ठीक है, तो यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा सही। जीव दया, जीवों पर दया, तो ये तो सही है। तो इसमें हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, इंद्रिय जी, इंद्रियों पर जय होती है, इंद्रियों के लिए जय नहीं होती। ठीक है, अब समास वाला टॉपिक भी मैंने करवाया है। अब आगे देखिए, गलत समास विग्रह चुनिए। दूर के लिए दर्शन, दूरदर्शन, दूर से आगत, दुरागत, पाठ के लिए शाला, पाठशाला, सभा के लिए मंडप, सभा मंडप, सभी सही है। लेकिन दूर के लिए दर्शन कुछ नहीं होता। दूरदर्शन का जब हम विच्छेद करेंगे, समास विग्रह करेंगे, तो दूर से दर्शन होता है, ना कि दूर के लिए दर्शन। ओके, तो इसके अंदर भी आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नाम धातु क्रिया नहीं है। तो फ्रेंड सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए क्रिया क्या होती है। क्रिया क्या होती है, किसी भी काम के करने या होने का बोध होता है, वो हमारी क्रिया होती है। तो इसमें पूछा क्या है, नाम धातु क्रिया। तो अब हमें पता होना चाहिए नाम धातु क्रिया क्या होती है। तो फ्रेंड्स नाम धातु क्रिया क्या होती है कि जैसे कि कोई संज्ञा सर्वनाम होता है उसके साथ लग करके जो बनती है ना, वो नाम धातु क्रिया होती है। जैसे अब देखिए लतियाना, लतियाना यानी लात प्लस आना, लतियाना, झूठ प्लस आना, झुठलाना, गली प्लस याना, गलियाना। अब इनके अंदर देखो, हम जब इनको तोड़ेंगे तो दो दो अक्षर हमें दो दो शब्द मिल रहे हैं। तो पहला वो क्या, इस लतियाना, लात प्लस आना, यानी जो लात है वो क्या है, संज्ञा है। तो इस झूठ क्या है, संज्ञा है। गली क्या है, संज्ञा है। लेकिन जब हम सजाना को देखते हैं तो उसके अंदर सजाना अपने आप में एक अलग से वर्ड है। इसके साथ जो क्या था, जो नाम धातु क्रिया वाली जो प्रॉपर्टीज है वो फिक्स नहीं बैठ रही है, जबकि इनके साथ नाम धातु वाली जो प्रॉपर्टी है वो फिक्स बैठ रही है। तो सजाना हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा।
वर्णोच्चारण की दृष्टि से बेमेल चुनिए। फ्रेंड्स ये तो आपको याद ही करने होंगे या फिर आप इनको बोल करके देख लीजिए। जब मैंने जो अपनी प्रीवियस ईयर जो वीडियो करवा रखी है, प्रीवियस ईयर नहीं सॉरी फ्रेंड्स, जो मैंने मैराथन वीडियो करवा रखी है उसके अंदर हमने एक एक जो अक्षर है वो भी अच्छे से बताया है कि उसका वर्णोच्चारण क्या होगा, और उसकी पीडीएफ भी मैंने टेलीग्राम पे शेयर की है। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो उसको देख लीजिए, उनको याद कर लीजिए, आपका ये क्वेश्चन भी आराम से बन जाएगा। नेक्स्ट हमारा उपसर्ग का है, तो उपसर्ग भी मैंने करवा रखा है। तो आप जब तक उपसर्ग और ये जो वर्णोच्चारण, समास, संधि, ये सब आप लोग कर लीजिए, then उसके बाद आप लोग प्रीवियस ईयर स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। अब देखो अनुपसर्ग, उपसर्ग होते क्या हैं, जो कि आगे लग करके जो प्रत्यय था वो तो पीछे जुड़ करके शब्द का अर्थ बदलता है, जबकि जो उपसर्ग है वो आगे जुड़ करके शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए अनुस्वार, अनुषंग, अनुदार, अनुशासित। अब देखो अनुस्वार अनु प्लस स्वार सही है, अनु प्लस संग अनुषंग, अनु प्लस शासित अनुशासित। अब इसको जब हम तोड़ेंगे अनुदार को तो इसका क्या बनेगा, अन प्लस उदार, अन प्लस उदार जो बनता है वो हमारा अनुदार बनता है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे ये क्वेश्चन रह गया था ना वर्णोच्चारण की दृष्टि से, तो इसके अंदर ओ औ जब आप इनको बोल के देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कंठ और ओष्ठ दोनों का मेल हो रहा है तो कंठोष्ठ है, सही है। व फ दंतोष्ठ, ये भी सही है। ठ ड जब आप इनको बोल के देखेंगे तो आपको जो आवाज़ है वो मूर्धा से आती हुई सुनाई देगी, तो ये भी सही है। लेकिन द ध ये तालु से नहीं है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा, द और ध। इनको आप याद कर लेना फ्रेंड्स। अब देखिए अशुद्ध शब्द 53 जो होता है, अंताक्षरी, छिपकली सही है। आजमाइश इसके अंदर गलत है, आजमाइश नहीं होता, क्या होता है, आजमाइश। तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। अनिश्चयवाचक सर्वनाम वाला वाक्य चुनिए। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए सर्वनाम होते क्या है। सर्वनाम क्या होते हैं, जो कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं, वो क्या होते हैं, हमारे सर्वनाम होते हैं। तो देखिए मैं कुछ पुस्तकें लाया, भाई मैं कितनी पुस्तकें लाया, कुछ पुस्तकें लाया हूँ, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, दाल में कुछ काला है, केवल वही तुम्हारी प्रशंसा कर सकता है। केवल वही यानी निश्चय है, वह चाहता है कि तुम सदैव आगे बढ़ो, ये भी निश्चय है। लेकिन दाल में कुछ काला है, क्या काला है, कुछ, तो ये कुछ है क्या, भाई पुस्तकें थी, वो कुछ थी, वो लेके आया था, यानी वो पुस्तकें थी, ठीक है, उनको काउंट कर सकते हैं। लेकिन दाल में कुछ काला है, क्या काला है हमें पता नहीं चल रहा ना, तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। I hope आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
नेक्स्ट देखिए, सु उपसर्ग रहित पद चुनिए। सु से सहित पद नहीं चुनना, रहित चुनना है आपको, ये भी अच्छे से देखना है। सुसुप्ति, सु प्लस सुप्ति सुसुप्ति, सु प्लस अल्प स्वल्प, सु प्लस ओष्ठव सौष्ठव। लेकिन जो स्वस्थ है वो क्या होता है, स्व प्लस सत होता है, ना कि सु प्लस सत है। तो इसलिए जो इसका सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, स्वस्थ। किस शब्द में व्यंजन संधि? तो फ्रेंड्स व्यंजन संधि को भी आप लोगों को अच्छे से करना है। देखिए, धातु प्लस उष्मा धातुष्मा, पूर्ण प्लस उपमा पूर्णोपमा, अध प्लस मर्ण अधमर्ण। तो आपने ये सब देखिए, इनमें क्या हो रहा है, स्वरों का मेल हो रहा है, तो ये हमारी स्वर संधि है। जबकि जब हम वागीश्वर का संधि विच्छेद करेंगे तो इसमें क्या बनता है, वाक प्लस ईश्वर, वाकीश्वर, यानी व्यंजन के साथ मेल हुआ है। तो ये हमारी कौन सी संधि हो जाएगी, व्यंजन संधि हो जाएगी, वागीश्वर संधि।
फ्रेंड्स 43 वाले क्वेश्चन में फणी प्लस इंदर फणिंदर, सुधी प्लस इंदर सुधिंदर, रजनी प्लस is Rajneesh, अभि प्लस इष्ट अभिष्ट। तो ये सारे तो क्या है, सही है, लेकिन ये वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि फनी जो है इसके अंदर बड़ी की मात्रा आती है, फ अणी, फणी प्लस इंदर, फिर फणिंदर बनता है। तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। जो टहलना है वो स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है, इसमें क्या पूछा है, क्रिया पूछी है। अब फ्रेंड्स देखिए, टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है, यानी क्या करवाया जा रहा है इसके अंदर से, क्रिया ही करवाई जा रही है। तो जिसके अंदर क्रिया ही करवाई जा रही हो, यानी वॉकिंग करवाई जा रही है ना हमसे, क्रिया ही करवाई जा रही है, तो वो क्रियार्थक संज्ञा होती है। कौन सी होती है, क्रियार्थक। तो इसके अंदर क्या हो जाएगा, क्रियार्थक संज्ञा इसका सही आंसर, सॉरी क्रियार्थक क्रिया इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए, प्रत्येक की दृष्टि से असंगत विकल्प चुनिए। हथ प्लस ओडी हथौड़ी, अणु प्लस इक आणविक, सांप प्लस ओला सपोला, भांग प्लस एडी भंगेड़ी। तो ये सभी सही है, आप इनको देखोगे। लेकिन ओडी, ओडी कोई प्रत्यय नहीं होता, हथ प्लस डी होता है, हथ प्लस डी हथौड़ी बनता है, ना कि हथ प्लस ओडी हथौड़ी बनता है। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने जो 15 क्वेश्चन थे वो देखा है और मैंने अपनी तरह से उनकी एक्सप्लेनेशन भी देने की कोशिश की है, लेकिन मैंने वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचा है कि मैं इसी में आपका हाफ आवर लगा दूँ। मैंने फटाफट से जो काम काम की चीज़ें हैं वही आपको बताई है। I hope आपको अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching.